At sixes and sevens. और यहाँ सब ज़्यादातर ये गलती करते हैं, सेवन के साथ एस लगाना भूल जाते हैं। तो इसे ऐसे याद रख लो, सिक्स के साथ भी एस है और सेवन के साथ भी एस है। तो एट sixes and sevens का क्या मतलब होता है? अस्त व्यस्त होना, सब कुछ इधर उधर बिखरा पड़ा होना, जो चीज़ जहाँ पर होनी चाहिए वहाँ पर ना हो, इधर उधर फेंकी पड़ी हो, उसे हम बोलते हैं एट sixes and sevens. तो एट sixes and sevens हमें दिखाता है एक ऐसी स्टेट जहाँ पर disorder हो, confusion हो, चीज़ें ऑर्डर में ना हो, डिसऑर्गेनाइज्ड हो। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ देखना इस picture में सब तारें आपस में <laughs> sixes और sevens बना रही है, यहाँ आप देख सकते हो, राइट। तो ये बंदा कंफ्यूज है कौन सी तार कहाँ पर है, right. At sixes and sevens. जैसे बाढ़ के बाद पूरा शहर एकदम अस्त व्यस्त था, the city was at sixes and sevens after the flood. मैं एग्ज़ाम देने के बाद एकदम कंफ्यूज था, पास होगा या fail. After the exam my mind was at sixes and sevens. And another important point, origin. इस idiom के ऊपर जो है ये आया हुआ है सट्टेबाजी से, गैम्बलिंग से, गेम ऑफ हज़र्ड, जहाँ पर दो डाइस फेंकी जाती है, दो पासे फेंके जाते हैं और सट्टा लगाया जाता है पैसों पर। तो एट sixes and sevens यानी आप उलझे पड़े हैं sixes और sevens में, एक रिस्की मूव, अगर सिक्स आया तो भाई और पैसे जीत जाओगे और सेवन आया तो जो भी पैसे हैं वो लू हार जाओगे। तो एट sixes and sevens यानी किसी भी गेम में जब आप एक ऐसी सिचुएशन में फंसे होते हैं जब आपको पता नहीं लग रहा होता है भाई क्या चाल चलूँ, राइट। तो एट sixes and sevens यानी एक रिस्की और अनसर्टेन सिचुएशन में होना, एकदम confusion में होना। और जैसे यहाँ पर क्या Example है, he was at sixes and sevens after the news of his father's death. तो इस शॉकिंग न्यूज़ के बाद वो sixes और sevens में था, कंफ्यूज्ड, पजल, पागल टाइप, उसे कुछ पता नहीं लग रहा था भाई क्या करूँ क्या ना करूँ। He was at sixes and sevens. अगला क्या है, the house was at sixes and sevens after the party. तो ये आपको पता है किसी फंक्शन किसी पार्टी के बाद घर की क्या हालत होती है, चीज़ें इधर उधर होती है, right. The house was at sixes and sevens after the party. और आगे फाइनली आपके लिए क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको क्या बताना है अपोजिट इस idiom at sixes and sevens का। पहला ऑप्शन क्या है, इन एप्पल पाई ऑर्डर या in a state of calm, in a state of focus या फिर ऑल ऑफ the above. तो जो वाला भी लगता है आपको ये सही होगा, लिख दो अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में।
तो यहाँ पे करते हैं इस वीडियो को एंड। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल IMP Vocabulary। अब मिलते हैं अगली वीडियो में एक अच्छी सी vocab के साथ। धन्यवाद।